Instagram पर reels viral नहीं हो रहे हैं, आखिर instagram पर reels viral kaise kare? Instagram पर व्यूज नहीं आ रहे हैं 2024 में, आखिर ऐसी कौन सी ट्रिक है, ऐसी कौन सी Settings है जिसको लगाने के बाद मेरे Instagram reels viral होने लगेंगे और उस पर मिलियंस में व्यूज आने लगेंगे और फॉलोअर्स वगैरह हर चीज इंक्रीज होने लगेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं carry Techmind और मैं आपको सोशल मीडिया से फ्री में पैसे कमाने के लिए सिखाता हूं, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा, कंप्लीट देखिएगा ताकि मैं आपको सही नॉलेज दे पाऊं। बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए यहां से आपको बिल्कुल डिटेल में समझाने के लिए मैंने अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ON कर दिया है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग ON करने के बाद आपके जो रील्स पर जो मैक्सिमम व्यूज आते हैं वो instagram से नहीं, वो फेसबुक के रिकमेंडेशन से आते हैं। मैं आपको दो अकाउंट का सेटिंग दिखा देना चाहता हूं। यहां पर ये जो आप अकाउंट का सेटिंग देख रहे हैं ये आपका अकाउंट का सेटिंग होगा, ठीक है, और आप भी कुछ इस प्रकार से अकाउंट पर सेटिंग करके रखते होगे। लेकिन यहां पर जो मैं आपको दूसरा सेटिंग दिखा रहा हूं, ये देखिए, ये एक वायरल अकाउंट का सेटिंग है जिस अकाउंट पर हर रील मिलियन में व्यू जाते हैं और उनका सेटिंग कुछ इस प्रकार से होता है, ठीक है। अभी भी नहीं आपको यकीन हुआ, चलिए मैं आपको कुछ यूनिक चीजों को दिखाता हूं। अगर मैं अपने फेसबुक पर आता हूं, यहां पर क्लिक करने के बाद अगर मैं रील वाले सेक्शन में चले आता हूं तो यहां पर देख सकते हैं, जैसे ही मैं रील वाले सेक्शन पर क्लिक करता हूं तो यहां पर मेरे सामने जो रील आया, ये जो रील चल रहा है ना, वो फेसबुक से नहीं अपलोड किया गया है, ये instagram का रील है। यहां पर देख सकते हैं, अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा या फिर कमेंट करने जाऊंगा ना तो यहां पर देखिए हमको instagram पर जाने के लिए बोलेगा। अगर मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा तो ये मेरा डायरेक्ट instagram पर भेज देगा, ठीक है, यहां से instagram पर भेज देगा। और ये सब जो रील है ना, ये जितने रील वायरल हो रहे हैं ये सब देखिए, ये सारे के सारे instagram का रील है, लेकिन इन्होंने एक सेटिंग को करके रखा है। क्या किया है कि इन्होंने अपने Instagram reels का रिकमेंडेशन अपने फेसबुक वाले ऑडियंस के साथ कनेक्ट करके रखा है। अब बोलोगे भैया हम भी अपने फेसबुक instagram को कनेक्ट करके रखे हैं, लेकिन आपने वो सेटिंग नहीं किया है। उस सेटिंग का नाम है क्रॉस पोस्टिंग सेटिंग। तो आइए सबसे पहले उस Settings को कर लेते हैं, फिर आपको मैं बताऊंगा कि आपका रील वायरल कैसे होगा और वो ट्रिक क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले instagram पर रिकमेंडेशन Settings को फेसबुक से लिंक करने के लिए मैं यहां से आपको जैसे जैसे मैं बता रहा हूं वैसे वैसे आप कीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपना instagram खोलना है। Instagram खोलने के बाद अगर मैं यहां पर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके अगर मैं कोई भी रील को अपलोड करने जाता हूं, नेक्स्ट पर क्लिक करके, तो यहां से देखिए क्या लिखाता है, यहां से देखिए sharing as a Shashikant Shashi audience public ऐसे करके लिखाता है। और यहां पर बताता है कि अगर मैं यहां पर कोई भी रील्स को अपलोड करूंगा ना तो ये जो मेरा रील्स है वो instagram के साथ साथ फेसबुक पर अपलोड हो जाएगा, मतलब instagram पर भी अपलोड होगा और फेसबुक पर भी अपलोड हो जाएगा, मतलब रिकमेंड नहीं करेगा। लेकिन अगर मैं एक वायरल अकाउंट को यहां से लॉगिन कर लेता हूं और उसको लॉगिन करने के बाद फिर से वही सेम प्रोसेस में जाता हूं और यहां से प्लस करके अगर मैं उस पर क्लिक करता हूं तो यहां पर देखिए, अब देखिए यहां पर शेयर टू नहीं दिखा रहा है, यहां पर देखिए recommendation on Facebook, recommended on Facebook, मतलब अगर हम instagram पर रील्स डालेंगे तो वो फेसबुक पर शेयर नहीं होगी, वो रिकमेंड करेगी और उसकी जो ऑडियंस है वो instagram पर शो करेगी और वहां से अगर उनको कोई रील पसंद आएगा तो वहां से वो हमको instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। और यहां पर आप देख सकते हो कि जितने भी reels viral होते हैं ना, वो भैया instagram से ज्यादा व्यूज फेसबुक देता है, लेकिन आप उसको ON नहीं करके रखते हो। तो सबसे पहले उसको ON करने के लिए आपको थोड़ा सा बैक आना है। बैक आने के बाद यहां पर क्लिक करके यहां पर आपको थ्री लाइंस पर क्लिक करके आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन में चले जाना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन में जाने के बाद अकाउंट सेंटर पर क्लिक करके सबसे पहले आपको अपना फेसबुक और instagram को लिंक कर लेना होगा, ठीक है। देख सकते हैं मेरा ऑलरेडी लिंक है, अगर आपका लिंक नहीं रहेगा तो ऐड अकाउंट पर क्लिक करके सबसे पहले इसको लिंक कर लीजिएगा। इसको लिंक करने के बाद थोड़ा सा बैक आइएगा। बैक आने के बाद यहां पर देखिए फिर से यही वाले सेटिंग पे क्लिक करके आपको थोड़ा सा नीचे स्लाइड करना है। तब देखिएगा यहां पर आपको क्रॉस पोस्टिंग का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली क्रॉस पोस्टिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप क्रॉस पोस्टिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा तो देखिए यहां पर आपका दिखा रहा है फेसबुक का नाम और अकाउंट सेंटर दिखा रहा है। जैसे ही मैं अकाउंट सेंटर यहां पर यानी कि क्लिक करूंगा तो मेरे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा और यहां पर कह रहा है ऑटोमेटिकली शेयर, मतलब हम जो भी instagram पर चीजों को डालेंगे वो ऑटोमेटिकली फेसबुक पर कहां कहां शेयर होगा। तो देखिए instagram स्टोरी शेयर हो जाएगा, पोस्ट, रील सारा चीज शेयर हो जाएगा। तो सबसे पहले बबुआ इसको हम बंद कर देते हैं, ठीक है। इसको बंद करने के बाद बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहां पर देखिए जैसे ही बैक आएंगे अब देखिए आपको एक ऑप्शन दिखा रहा होगा to share reels without a Facebook profile, मतलब हमको जो फेसबुक का प्रोफाइल है उस पर रील को शेयर नहीं करना है। यहां से allow reels to be only recommended, मतलब हमको उस पर ओनली रिकमेंडेड करना है, शेयर नहीं करना है। अगर शेयर करोगे दोनों जगह अलग अलग व्यूज काउंट होंगे और फिर कोई बेनिफिट होने वाला नहीं है, आपका रील वायरल नहीं होगा। तो यहां पर हमको simply allow reel to be recommended only पे यहां पर क्लिक करके स्विच टू रिकमेंडेड इसको वाले सेटिंग को आपको ON कर देना है। जैसे ही इसको ON कीजिएगा अब देखिए क्या लिखा रहा है, रिकमेंडेड reels ऑन फेसबुक, मतलब अगर आप कोई भी रील को डालोगे ना तो वो फेसबुक पर शेयर नहीं होगा, वो रिकमेंड करेगा। और जब रिकमेंड करेगा तो भैया instagram से ज्यादा व्यूज फेसबुक देगा। और कोई भी रील अगर आप डालोगे, अगर मैं कोई भी रील को अगर वहीं पर अब मैं अपलोड करने जाता हूं, ये वाले रील को नेक्स्ट पर क्लिक करके अगर मैं अपलोड करने जाता हूं, देखिए वायरल अकाउंट का सेटिंग हो गया ना। यहां पर जो लिखा रहा है शेयर टू फेसबुक, अब लिखा रहा है रिकमेंडेड ऑन फेसबुक, मतलब जो हम रील को यहां पर अपलोड करेंगे वो instagram पर तो अपलोड होगा ही होगा, उसके साथ वही रील आपको फेसबुक पर ऑटोमेटिक रिकमेंड कर देगा, जिससे क्या होगा दोनों ऑडियंस को काउंट करके हमको instagram पर ऑडियंस मिलेगी, जिससे हमारा reels viral होगा, लोग हमको फॉलो कर सकेंगे, अगर मेरे रील्स में थोड़ा सा भी दम रहा ना तो आपका रील्स पक्का मिलियन में व्यूज आएगा और इस पर मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपके रील्स पहले से ज्यादा व्यूज आने लगेंगे। अब कुछ लोग बोलेंगे कि भैया एड्स ऑन रील्स से पैसे कमाते हैं, हमको फेसबुक पर भी रील्स डालना है, तो यहां पर मैं आपको एक सजेशन दूंगा कि आप जो भी रील को बनाते हो ना, वो रील को पहले फेसबुक के ऊपर अपलोड कर लीजिए, जो आपका प्रोफाइल है वहां पर सिंपली अपलोड कर लीजिए और उसको अपलोड करने के बाद यही Settings लगाकर आप उस रील को Instagram पर रिकमेंडेड के थ्रू डाल सकते हैं। और रील्स में कुछ ऐसा सस्पेंस क्रिएट करना है, रील्स में कैसा यूनिक चीज क्रिएट करना है, हो सकता है तो आप अपने रील्स को फास्ट करके भैया उसको छोटा सेकंड कर दो, लेकिन ऐसा तितिम्मा लगाना कि लोग आपकी रील्स को दो बार देखें सस्पेंस के कारण, कॉमेडी के कारण। अगर ये दोनों कामों को आप कर लेते हो, दुनिया का कोई चीज, कोई सेटिंग, कोई ट्रिक आपको रोक नहीं सकता है आपके Instagram reels को वायरल करने से। अगर आपको वीडियो पसंद आया है, वीडियो से बेनिफिट हुआ है, तो वीडियो को शेयर करें और कमेंट करके बताएं। अगर चैनल पर नए हैं तो इससे भी धाकड़ धाकड़ कंटेंट आपको मिलते रहता है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको फेसबुक या Instagram से पैसे कमाना है, उस पर फॉलोअर्स बढ़ाना है या फिर उसका टोटल Settings जानना है, तो भैया डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, जाकर वीडियो को देखिएगा, सीखिएगा, पैसे कमाइएगा। अगर आपने यहां तक वीडियो देखा है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।